दोस्तों नमस्कार। आज जो बकरी का बच्चा आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, इसको DrenchingPneumoniainGoas हो गया है। यानी पशुपालक ने कल इसको कुछ पिलाया था और वो पिलाने के बाद से ही ये इस प्रकार से कर रहा है। कभी-कभी चिल्ला रहा है, मुंह खोल करके सांस ले रहा है और सांस लेते समय पूरा हिल रहा है। प्लस इसके अगर गौर से सुने तो आवाज़ आ रही है, अंदर से फेफड़ों से आवाज़ आ रही है जैसे अंदर फ्लूइड भरा हुआ हो। तो हमारे प्रभाकर सिंह जी यहाँ पहुँचे हैं तो देख रहे हैं कि इसका टेम्परेचर कितना है, क्योंकि टेम्परेचर देखने के बाद ही हमें पता चलेगा कि इन्फेक्शन कितना हुआ है। बाकी बहुत ज़्यादा घबराहट इस बच्चे को हो रही है और बार-बार चिल्ला भी रहा है। तो ये सारे लक्षण जो है वो DrenchingPneumoniainGoas के हैं। छोटे बच्चों में अक्सर ड्रेंच हो ही जाती है और DrenchingPneumoniainGoas जब होता है तो इसमें कई प्रकार के इन्फेक्शन होते हैं, यानी एक इसमें इन्फेक्शनों का कॉम्बो बन जाता है फेफड़ों में। तो वहाँ पर हमें ऐसा एंटीबायोटिक यूज़ करना पड़ता है जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम हो। जैसे अभी आपको आगे इलाज भी बताएंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं कि इसका टेम्परेचर कितना है। टेम्परेचर के अकॉर्डिंग पूरा ट्रीटमेंट होता है, तो उसमें टेम्परेचर का बहुत बड़ा रोल है। तो पहले टेम्परेचर चेक कर लेंगे। यहाँ पे देखिए एल्कलोसिस और एसिडोसिस भी देख रहे हैं। कई बार ये लक्षण जो है ना एल्कलोसिस एसिडोसिस में भी आ जाते हैं कि इस प्रकार से करने लग जाता है, तब बचने की संभावनाएं कम रहती है। 103.6 टेम्परेचर आया है और एल्कलोसिस और एसिडोसिस है नहीं। It means पूरे जो लक्षण और फिर लक्षण सिम्टम में बता भी तो रहे हैं पशुपालक भाई भी कि भाई कल इसको दवा पिलाई थी, कोशिश की थी डिवॉर्मिंग की दवा पिलाने की, और तभी से इसकी ये कंडीशन है। ये देखिए इस प्रकार से ये कर रहा है। तो यहाँ पर अगर हमें ट्रीटमेंट करना है तो विशेष ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक यूज किए जा सकते हैं, लेकिन करने पशु चिकित्सक की सलाह से। ये, ये देखिए बहुत ही गंभीर स्थिति देखिए इसकी हो गई है ड्रेंचिंग से। हालांकि फेफड़ों में से पानी जो है वो नाक के द्वारा नहीं निकल रहा है, बस ये हाँफ ज़्यादा रहा है। तो ऐसी कंडीशन में जो हमें ट्रीटमेंट करना है उसके लिए हम एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक यूज़ करेंगे, जो कि यहाँ पर यूज़ किया जाएगा मोनोसेफ। मोनोसेफ जो कि सेफ्ट्राइजोन ग्रुप का है, 500 mg का है, इजीली सभी जगह मिल भी जाता है। तो मोनोसेफ 500 mg intramuscular लगाया जाएगा। इसके अलावा दूसरा जो इंजेक्शन लगेगा वो लगेगा मैग्लूडाइन, जो कि anti inflammatory, antipyretic, anti analgesic है। तो मैग्लूडाइन यहाँ पर एक एम एल इंट्रामस्कुलर लगाया जाएगा। तो दो इंजेक्शन हो गए। और तीसरा इंजेक्शन जो हमें चूज करना है उसमें दो प्रकार के संभावनाएं बनती है। आप चाहें तो डेरीफाइलिन और डेक्सोना को मिक्स करके लगा सकते हैं, या यानी या तो एक इंजेक्शन लगाना है डेरीफाइलिन और डेक्सोना को मिक्स करके, तीसरा इंजेक्शन की बात कर रहा हूं मैं, और या फिर ट्राइविवेट और सीएम को मिक्स कर दें, दोनों में से एक कॉम्बिनेशन हमें यूज़ करना है, आराम से ठीक हो जाएगा। इसके अलावा इसको वातावरण बहुत ही शानदार रखना है, एकदम से खुला वातावरण रखना है, इसको किसी प्रकार से स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा।